हेलो दोस्तों, अगर आपका खाता है India Post Payments Bank में तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोग अपने India Post Payments Bank account से फ़ोनपे चला सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं पूरा डिटेल में बताऊंगा कि कैसे आप लोगों को India Post Payments Bank PhonePe पर ऐड करना है, कैसे आपका यूपीआई पिन सेट करना है, आपको डेबिट कार्ड कहां पर मिलेगा, सब कुछ डिटेल में बताऊंगा। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन में फ़ोनपे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से एप्लीकेशन को ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आपको इसे ओपन करना है। दोस्तों जब आप लोग एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे तो आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन आएगा। आप लोग यहाँ पर वही मोबाइल नंबर डालिएगा जो आपके India Post Payments Bank में लिंक रहेगा। तो चलिए मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। अब दोस्तों जैसे ही आप लोग मोबाइल नंबर डाल लेंगे तो आपको प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना होगा। और दोस्तों जैसे आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो मोबाइल नंबर रहेगा उस पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी ऑटोमेटिक वेरीफाई होने के बाद आपका फ़ोनपे अकाउंट जो है लॉगिन हो जाएगा। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं और देख सकते हैं आपको यहाँ पर परमिशन देना होगा, तो परमिशन आप लोग अलाउ कर दीजिएगा। दोस्तों जैसे आप लोग परमिशन अलाउ कर देंगे तो देख सकते हैं फ़ोनपे एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से ओपन होकर के आ जाएगा। अब यहाँ से क्या करना है, साइड में आपको आपका प्रोफाइल दिखेगा। मैं पहले से अपना अकाउंट क्रिएट किया हूँ, प्रोफाइल फ़ोटो सेट किया हूँ, तो यहाँ पर दिख रहा है। जब आप पहली बार आएंगे तो यहाँ पर फ़ोटो नहीं दिखेगा, बट आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर क्लिक करते ही देख सकते हैं आपको पेमेंट मेथड में एक ऑप्शन दिखेगा बैंक अकाउंट्स का, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आपको बैंक सिलेक्ट करने के लिए आएगा, जो कि आपका जो मोबाइल नंबर है उससे लिंक रहेगा। तो आप लोगों को यहाँ से बैंक सिलेक्ट कर लेना है। आपको यहाँ से नीचे आना है। नीचे आएंगे तो आपको जो आई वाला ऑप्शन दिखेगा, आई लेटर से यहाँ पर आपको India Post Payments Bank दिख रहा है, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पर अगर मोबाइल नंबर लिंक रहेगा आपके बैंक अकाउंट में, जिस मोबाइल नंबर का यूज करके आप फ़ोन पे बनाए होंगे, तो आपका अकाउंट यहाँ पर आ जाएगा और अकाउंट देख सकते हैं ऐड भी हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी अपना यूपीआई पिन सेट कर लिया है, तो मुझे रीसेट यूपीआई पिन का ऑप्शन आ रहा है। जब आप लोग पहली बार आएंगे तो आपको यहाँ पर सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आपको यहाँ पर आपके डेबिट कार्ड का डिटेल्स डाल करके यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन आ रहा है। अब डेबिट कार्ड आपको कहाँ पर मिलेगा, डेबिट कार्ड लेने के लिए आपको सिंपल सा आपके फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है ippb mobile application. इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद इसे ओपन करना है। जब आप लोग इसे ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर माई सर्विसेज में एक ऑप्शन दिखेगा रुपे डेबिट कार्ड, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको व्यू कार्ड डिटेल्स के ऊपर क्लिक करके आपके कार्ड का डिटेल देख लेना है और फिर आपको यहाँ पर जो फ़ोनपे एप्लीकेशन में ओपन हुआ है यहाँ पर उसको डाल देना है। तो चलिए मैं अपना डिटेल्स यहाँ पर डाल देता हूँ।
तो इतना करने के बाद आपको प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है और मैसेज का जो परमिशन उसको अलाउ कर देना है। इतना करने के बाद आपका जो मोबाइल नंबर रहेगा, जो बैंक अकाउंट में लिंक रहेगा, उस पर एक ओटीपी जाएगा और ओटीपी ऑटोमेटिक यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा और आपको यहाँ से नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। फिर आपको आपका जो छः अंकों का यूपीआई पिन है सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो चलिए मैं अपना यूपीआई पिन सेट कर लेता हूँ और यहाँ से डन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो थोड़ा सा वेट करना है, आपका जो यूपीआई पिन है वो सक्सेसफुली सेट हो जाएगा। देख सकते हैं यूपीआई पिन सक्सेसफुली सेट। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग अपना यूपीआई पिन भी सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर जैसे आप लोग बैंक अकाउंट ऐड कर लेंगे तो बैंक अकाउंट्स वाले ऑप्शन में आपको बैंक अकाउंट आपका दिखेगा। आप यहाँ से आकर के अपना यूपीआई पिन चेंज कर सकते हैं, बैंक बैलेंस चेक कर सकते हैं, फिर आपका यूपीआई आईडी मिलेगा, आप इसको भी कस्टमाइज कर सकते हैं अपने हिसाब से। अगर आपको कस्टमाइज करना है तो आपको यहाँ प्लस वाले आइकन के ऊपर क्लिक करना है और आपको यूपीआई आईडी कुछ सजेस्ट किया जाएगा। अगर आपको कुछ अलग से आपका कस्टम यूपीआई आईडी डालना है तो आप लोग अपना डाल दीजिएगा, जो भी यहाँ पर अवेलेबल रहेगा। देख सकते हैं नीचे आपको अवेलेबल का ऑप्शन दिख रहा है, मतलब ये जो यूपीआई आईडी है वो अवेलेबल है। बट मैं यहाँ पर एग्जांपल के लिए डालूँगा, आप लोग ऐसा यूपीआई आईडी मत डालिएगा, कोई आसान सा यूपीआई आईडी डाल करके उसको सेट कर लीजिएगा। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आपका खाता है India post payments bank में भी, फिर भी आप लोग फ़ोनपे गूगल पे चला सकते हैं। आपको डेबिट कार्ड मिलेगा आपके IPPB mobile banking application में। अगर आपको डेबिट कार्ड लेने में या फिर मोबाइल बैंकिंग में लॉगिन करते टाइम कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप लोग बताइएगा, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा कि कैसे आप लोगों को इस एप्लीकेशन में लॉगिन करना है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक पर। तब तक के लिए टेक केयर।